यूनिक सक्सेस पॉइंट के इस यूट्यूब प्लेटफार्म पे मैं जुनेद इबरहीम लेके आया हूँ 15 मिनट 15 सवाल जिसमें हम बात करते हैं करंट अफेर्स की करंट अफेर्स में आज सुबा के बज रहे हैं सुबा के 6 बज के 15 मिनट हो रहे हैं और आज है 21 तारिक यानि के 21 तारिक तीसरा महीना सन 2022 और ये है सुबा मंडे मंडे मॉर्णिंग में आप सबी का स्वागत करता हूँ पहला प्रिशन है किस देश के प्रधान मंत्री हाल ही में भारत आए हैं वैसे तो विदेशी दोरे कम हो रहा है हमारे देश के प्रधान मंत्री भी कम विदेशी दोरे कर पा रहा है लेकिन अभी जो विदेशी दोरे शुरू हुए है उसमें भारत में जो है प्रधान मंतरी आए वे हैं अब यहाँ पर एक चीज देखिएगा जपान में प्रधान मंतरी नहीं चुने जाते हैं वहाँ राश्पती होते हैं बंगला देश के अंदर भी राश्पती होते हैं माली में किस देश के मुख्यमंत्री के बेटे ने धोकदड़ी के आरोप लगा किस मुख्यमंत्री के बेटे पे धोकदड़ी का आरोप लगा नेताओं में धोकदड़ी के आरोप लगते रहते हैं और ऐसे यह एक आरोप का सामना इस वक्त जो है सरकार कर रही है कौन से सरकार कर रहे हैं राजिस्तान के सरकार कर रहे हैं और राजिस्तान के जो मुख्य क्यों की पड़ाई के लिए अटल वासी विध्याले खूलने का निर्ड लिया है शिर्य अटल बिहारी वाशपई जो है हमारे देश के प्रदान मंतरी रह चुके हैं और उनका जो जो उनका करम भूलमी थी वो उत्तर प्रदेश का लखनो थी और जब लखनो थी तो उत्तर प्रदेश सरकार किने ही जो है अटल अवासी विद्धाले खोलने का निर्णे लिय प्रेश नमबर तीन के तरफ चलते हैं प्रेश नमबर तीन करनाटक में हिजाब विवाद पर फैसला सुलाने वाले जजों के जजों को कौन सी शेर्णी की सुरक्षा प्रदान की गई है जैसे आप लोग जानते कई शेर्णी की सुरक्षा होती है लेकिन जिनका जिक्र होता ह वो तीन शेडियों का जिक्र जादा होता है एक होता वाई एक होता जैड और एक होता जैड प्लस जैड प्लस अति महतपूर्ड लोगों को दी जाती है जैड महतपूर्ड और वाई भी महतपूर्ड लोगों को दी जाती है तो इन तीनों में से जो है वाई प्लस वाई सुरक जो करते हैievesफेते हैं कि पर साथ के शुद्वाइब की दूने कते हैं जाया जानते हैं कि जपान के ब्रधान पूस्तान हई वेते हैं और उसी के बीच में पाइब फॉर मिलीई डालर का करार किया है कि ले स्रार का एक हिस्सा है जपान की जो सुजू की कमपनी है जपान के सुजू की कमपनी उस ने इहां के ELECTROINE की वीकल्स बनाने के लिए जो है इンवेस्ट करने की हमारे हिंदुस्तान को प्रस्ताव दिया है अगला अगला प्रिश्ण है प्रिश्ण बच्छे योगी अदित्तिनाथ मुख्यमंत्री की पत की शपत कब लेंगे जैसा आप लोग जानते है भी हाल फिलाल में एलेक्शन होके निप्टे हैं दस मार्श को नतीजा है और योगी योगी 2.0 यानि के योगी सरकार का दूसरा कारेका शुरू होगा और वो शुरू होगा 25 मार्श को केडी बाबु सिंग स्टेडियम है लखनों के अंदर वहाँ पर शाम को चार बजे योगी अदित्तिनाथ अपने केमिनेट और राज्य मंत्रियों के साथ शपत लेते हुए नजर आएंगे अब हैं प्रिश्ण नमा साथ बह प्रेश्ण नमा 50 के अब इसके अवरे इसका असर अब यहाल फिलाल में आपको देखने को मिलेगा प्रेश्ण नम्बर आठ अमरिके राश्पती जो बाइडेन ने भारतिय मूल चे राजनायक पुनी तलवार को किस देश का किस देश का राजदूत नामित क्या है पुनीत तलवार जी जो है उन्हें जो है मौरकों का जो बनाके भेजा गया है राजनाएक बनाके भेजा गया है पुनीत तलवार को अमेरिकी राजपती जो बॉइडन के दुआरा प्रेश नमबर नो किस भार्ति पुरुष शटलर ने All England Badminton Championship में गदवर्ष के विजेता मलीशिया के लीजी जिया को हरा कर फाइनल में प्रवेश किया तो इसमें option देखिए इस वक्त सिर्फ आपको ये देखना होता है जब भी कभी MCQs में आप exam दे रहे हूं और current affairs की बात आए तो आपको ये देखना होता है कि इसमें तो जो option दे रहे हैं कौन सा option नहीं हो सकता पहले आपको ये पता लगाना जरूरी होता है तो जाहिर सी बात है कि पुरुष शटलर की बात हो रही है और अभी हाल-फिलाल की बात हो रही है तो पुलेला गोपीचन जो है वो इस वक्त पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं किसी भी function में या किसी भी competition में प्रकाश पादुकोर जी जो है वो बहुत पहले ही सन्यास ले चुके हैं अब आपके पास बचे सिर्थ दो option किदामभी शिरिकानत और लक्षे सें प्रेश नमबर 10 की तरफ चलते हैं किस भा mosquitoes को माल्दीव सरकार ने स्पोर्स आइकन एवार्ट 2022 से नवाजा है जैसे का आप लोग जानते के हिंदोस्तान के क्रिकेटरों का जो है पूरी दुनिया में लोहा माना जाता है यहां पर चार आप्शन दे रखे हैं और मैं बस इतना हिंड दूँगा आपको कि वो उत्तर प्रदेश से तालुक रखते हैं तो हम देखेंगे कि इन खिलाडियों में उत्तर प्रदेश से तालुक कौन रखता है आप्शन है ए सुरेश रेना विराट कोली जहीर खान ये युवराज सिंग आप्शन डी ये युवराज सिंग युवराज सिंग जो है पंजाब से तालुक रखते हैं उसके बाद है जहीर खान, जहीर खान कहां से तालुक रखते हैं, यस मुंबई से तालुक रखते हैं, वराट के लिए को जो है दिल्ली का छोरा का जाता है, यानि के दिल्ली से तालुक रखते हैं, अब यहाँ पर कौन बचे, अब यहाँ पर सिर्फ बचे, आपके सुरेश सुरेश रेना को ही जो है मालदीव सरकार ने स्पोर्ट्स आइकन एवार्ट 2022 से नवाजने की घोशना की है प्रेश नमबर 11 की तरफ चलते हैं बहुत ही तेजिस के साथ एशाय क्रिक्ट परिशत के अध्यक्स जेशा का कारेकल कितने समय के लिए बढ़ा दिया गया है जेशा जी के जो है ये ये बेटे हैं और इस वक्त बी सी सी आई में इनका होल्ड है एशिया क्रिक्ट परिशत में ने इनका जो कारेकाल है वो एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया है अब ये एक वर्ष तक और इसमें एशिया क्रिक्ट परिशत के अध्यक्स के तोर पर अपनी अप सियाओ सांगताम को नियुक्त किया गया है अगला प्रेशन है प्रेशन नमबर 13 किस बैंक में 800 करोड के घोटाले में सी बियाई ने केस दर्श किया है जैसे के आप लोग जानते हमारे बैंकों में घोटाले होते रहते हैं हर्शल मेता केस आपने सुन चुके हैं और भी कई जो है मेहुल चौसके का आपने नाम सुना है आपने बहुत लोगों के नाम सुने जो हिंदुस्तान का पैसा लेके विदेशों में भाग गया है ऐसे ही एक हादसा हुआ है और अभी जो ह बैंक के उपर इस पर F.I.R. दर्श की गई है तो option B जमू एंड कश्मीर इसका सही जवाब होगा अगला question की तरफ चलते हैं next है question number 14 question number 14 है हाली में शाहबुद्दीन एहमद का निधन हुआ वे किस देश के राश्पती रह चुके हैं तो शाहबुद्दीन एहमद जो है बंगलादेश के राश्पती रह चुके हैं कहां के राश्पती रह चुके हैं बंगलादेश के राश्पती रह चुके हैं शाहबुद्दीन एहमद और उनका हभी हाल फिलाल में ही निधन हुआ है आखरी प्रेशन आज के दिन का प्रेशन नमबर पंद्रा इंद्रा गांधी नेशनल ओपन यूनिवरस्टी में सतर दोहजार बाइस के लिए दाकले की अंतिम्टिते किया है जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं इंद्रा गांधी नेशनल ओपन यूनिवरस्टी जो है वो हिं पूरा होता है जिन लोगों ने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है जिन लोगों ने इस सेशन को शेयन नहीं किया है वो एक बाइस सेशन को शेयर जरू कर दें लाइक और सब्सक्राइब जरू करें और हमारे साथ बने रहें कल हम फिर इसी वक्त इसी समय पर हाजिर होंगे मैं जुनेत इबरहीम आपसे इसी के साथ विदा लेता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का